Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी को मालूम है, नीट यूजी का counseling शेड्यूल जारी हो चुका है और इसके first round के registration 19 जनवरी 22 से स्टार्ट होने जा रहे हैं और 20 जनवरी 22 से चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो रही है। all india quota की चॉइस फिलिंग व अदर इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारी बुक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.com से डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपकी काफ़ी हेल्प करेगी all india quota की counseling में। इस वीडियो में हम इस साल all India quota counselling procedure में क्या क्या चेंजेज हुए हैं इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो इसके बारे में मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं। तो वो जब पीजी का शेड्यूल जारी हुआ था उसके अकॉर्डिंग मैंने वीडियो बनाया है। अभी यूजी का भी शेड्यूल जारी हो चुका है, तो इसमें हम यह भी चर्चा करेंगे इसके साथ कि नीट 21 के लिए जो admission होने हैं उसकी क्लासें कब स्टार्ट होंगी। साथ ही साथ हरियाणा स्टेट के भी registration स्टार्ट होने जा रहे हैं तो उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। स्टेट और एमसीसी की counseling कब कब होगी, क्या होगा, इसके बारे में भी विस्तृत में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम इस बार बात कर लेते हैं कि इस बार all india quota के फोर राउंड होने से stray vacancy round की counseling all india quota की, एम्स की, जिपमर की, ईएसआईसी की, बीएचयू, एएमयू, जामिया डेंटल और डीयू के लिए एमसीसी द्वारा करवाई जाएगी। पिछली साल stray vacancy round concerned institute द्वारा करवाई गई थी, लेकिन इस बार ये एमसीसी द्वारा करवाई जाएगी। लेकिन जो डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं उनका stray vacancy round concerned deemed द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। ये एक चेंजिंग हुआ है इसमें। दूसरा चेंजिंग ये है, हाँ साथ ही साथ मैं ये भी बता देता हूं, इसमें थोड़ा सा जो एमसीसी का counseling का जो शेड्यूल जारी हुआ है इसमें थोड़ा सा stray vacancy round के लिए जो इसमें लिखा है उसमें मिसप्रिंट हुआ है। सबसे पहले जो इसमें ऊपर ही ऊपर लिखा है online stray vacancy round for all India quota central university oblique PGDNB seats, तो ये पीजी का ही है, यहाँ पर लिखा होना चाहिए था ESIC, AIIMS, JIPMER, all India quota तो ऑलरेडी मेंशन है ही, तो यहाँ थोड़ा सा ये मिसप्रिंट हुआ है। यहाँ पर यहाँ पर होना चाहिए था ईएसआईसी, एम्स और जिपमर, क्योंकि ये तो यूजी का शेड्यूल है, यहाँ पीजीडीएनबी seat से कोई मतलब नहीं है। तो हो सकता है ये एमसीसी द्वारा बाद में इसको करेक्ट कर दिया जाए, और नहीं भी करेक्ट किया जाता है तो ये अंडरस्टूडेबल है कि यहाँ पर ईएसआईसी, एम्स और जिपमर होना चाहिए था।
दूसरी चीज ये है कि इस बार जो इसमें एक और ऐड किया गया है, दो दिन का समय दिया गया है, verification of internal candidate by the respective university oblique institutes. जो इंटरनल कोटा के कैंडिडेट्स हैं, जैसे एएमयू हो गया, डीयू हो गया, जिपमर हो गया, तो उनके लिए ये वेरिफिकेशन होगा। तो जब वेरिफिकेशन होगा तो आपको बता दिया जाएगा कि किस प्रकार से आपने वेरिफिकेशन करना है। ये सिर्फ इंटरनल कैंडिडेट के लिए ही है, बाकी सभी के लिए ये नहीं है। तो उस समय आपको बता देंगे कि किस प्रकार से ये वेरिफिकेशन होगा, कैसे वेरिफिकेशन करवाना है इंटरनल कैंडिडेट को। तो ये एक इस बार इसमें भी चेंज हुआ है counseling प्रोसेस में। तो इसके बारे में भी काफी स्टूडेंट पूछ रहे थे कि ये किन किन कैंडिडेट्स का होगा, तो ये सिर्फ इंटरनल कैंडिडेट का होगा, सभी के लिए ये नहीं है इसमें। अब इसमें हम आगे बात करें कि ये क्लासें कब स्टार्ट होंगी। जो नीट 21 की जो counseling होके अभी admission होने हैं, उनकी क्लासें कब स्टार्ट होंगी। तो इनकी क्लासें अभी क्लासों के लिए एनएमसी एक सेपरेट नोटिस देगा कि कब से क्लासें होंगी, लेकिन मेरा जहां तक अनुमान है ये फर्स्ट मार्च 22 से स्टार्ट होंगी। जो पीजी की क्लासें हैं फर्स्ट फरवरी से स्टार्ट हो रही हैं, लेकिन ये फर्स्ट मार्च 22 से स्टार्ट होने की संभावना है। अभी काफी सारे स्टूडेंट ये भी काफी दिनों से कमेंट्स कर रहे थे कि इसमें काफी डिले हो चुका है, कब क्लासें चलेंगी। तो मैं आपको बता दूं कि अलग-अलग स्टेट में, अलग-अलग स्टेट में medical college के लिए जो second ईयर और फर्स्ट ईयर की जो एग्जाम है उनकी क्लासें भी अभी मार्च और अप्रैल में ही स्टार्ट होने जा रही हैं। सॉरी, उनके एग्जाम भी मार्च में हो रहे हैं, किसी किसी के फरवरी में हो रहे हैं। तो उनकी क्लासें भी second ईयर और थर्ड ईयर की जो क्लासें स्टार्ट होंगी वो भी अप्रैल यानी कि मार्च में स्टार्ट हो सकती किसी स्टेट में, तो किसी स्टेट में एक अप्रैल से स्टार्ट होंगी। तो वो सेशन भी जब मार्च अप्रैल से स्टार्ट हो रहे हैं तो इसमें भी कोई इतना ज्यादा डिले नहीं है। अभी उन बच्चों की एग्जाम लग रही है जो ऑलरेडी mbbs के फर्स्ट ईयर में हैं, second ईयर में हैं, फाइनल ईयर में हैं, तो उनकी भी एग्जाम लग रही है और उनके सेशन भी मार्च और अप्रैल में ही स्टार्ट होंगे। तो ये इसका सेशन भी मार्च अप्रैल में स्टार्ट होने से इसमें कोई डिले नहीं होगा। अ, मैंने पहले वाले वीडियो में भी बताया है कि course ये कवर हो जाएगा, इससे आपको इतना ज्यादा कोई नुकसान नहीं होगा शेड्यूल में आगे।
क्योंकि जो थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी सिक्स को ये बैच जो अभी इंटर कर रहा है उसका mbbs खत्म होगा तो शेड्यूल वो ही रहेगा, इसमें ज़्यादा कोई चेंजिंग नहीं होगा, ये सारा कवर हो जाएगा इसमें। तो ये जानकारी थी एमसीसी के शेड्यूल के बारे में। अब हम बात करते हैं state quota counseling के बारे में। तो मैं पहले भी बता चुका हूं कि अभी स्टेट का जो counseling होगा वो एमसीसी के राउंड्स के बाद स्टेट के राउंड्स होंगे। जैसे एमसीसी का first round, फिर स्टेट का फर्स्ट, एमसीसी का second, फिर स्टेट का। तो इसका शेड्यूल भी एनएमसी द्वारा जारी कर दिया जाएगा। पीजी का तो जारी कर दिया है, लेकिन यूजी का भी हमें ये देखने को मिल जाएगा एक दो दिन में कि कैसे कैसे ये राउंड्स होंगे। वैसे स्टेट पर ये छोड़ा जाता है कि एनएमसी द्वारा एक शेड्यूल तो दे दिया जाता है, लेकिन स्टेट अपने हिसाब से वो थोड़ा सा उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, उसको शेड्यूल को आगे पीछे कर सकते हैं उसको। लेकिन ये कंफर्म है कि एमसीसी के बाद ही राउंड होगा। जैसे एमसीसी का second राउंड होगा तो ऑल इंडिया स्टेट का second राउंड होगा, एमसीसी का mop up राउंड होगा, उसके बाद स्टेट का mop up राउंड होगा। तो ये तो चलेगी, लेकिन डेट में थोड़ा बहुत कम या ज़्यादा हो सकता, आगे पीछे हो सकती है डेट। अब बात करें हम हरियाणा स्टेट की, तो हरियाणा स्टेट के जो registration हैं वो सिक्सटीन्थ जनवरी 22 से स्टार्ट हो रहे हैं 12 बजे से, और इनकी जो लास्ट डेट रहेगी वो 22 जनवरी 22 रहेगी, यानी कि 22 जनवरी तक हरियाणा स्टेट के कैंडिडेट यहाँ registration कर सकते हैं। और यहाँ पर अभी registration ही करना है, आगे का शेड्यूल अभी registration के बाद जारी हो जाएगा। और बाकी स्टेट के जिनके registration स्टार्ट नहीं हुए हैं उनके भी जल्द अब registration स्टार्ट हो जाएंगे और उनका भी जो registration का शेड्यूल है और counseling का शेड्यूल है वो जल्द ही जारी हो जाएगा। तो जैसे ही इनका रिजल्ट, सॉरी counseling शेड्यूल जारी होगा, registration स्टार्ट होने शुरू हो जाएंगे, तब मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा जिस जिस स्टेट के शुरू होंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।